स्टूडेंट्स कैसे आप सब उमीद है आप सब ठीक होंगे खुशबाश होंगे स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे कारवानी उर्दू ब्राइजवाच्छाहरम दाएजुकेटर हमारे पास है चैप्टर नमबर थ्री सारे काम कौन कर जाता था स्टूडेंट्स सबसे पहले हम इसकी रेडिंग करेंगे मदीने के करीब एक अंदी बुढ़िया की जोंपड़ी थी वो बिचारी बहुत कमजोर और गरीब थी यानि एक अंदी बुढ़िया थी जिसे नज़र नहीं आता था वो बिचारी बहुत कमजोर थी और गरीब थी उसके घर में उसके सिवा कोई और ना था उसकी मदद करता उसका ख्यार रखता और उसका काम काज़ करता यानि वो अकेली रहती थी और उसके घर में कोई नहीं था जो उसकी मदद करता और उसे आंखों से नजर भी नहीं आता था हज़ा अमर फारूक को जब उस बुड़ी औरत के बारे में पता चला तो वो हर रोज सुबा सवेरे बुड़ीया के घर जाते उसके घर में जाडू देते पानी भरते जरूरत की चीज़े बजार से लाकर रख देते बुड़ीया तो बेचारी अंधी थी उससे पता भी ना चलता और हज़ा उमर खामोशी से उनके सारे काम करके चुपके से चले जाते एक अरसे तक उनका यही मामूर रहा यानि उनकी यही आदत रही वो ऐसे ही करते रहे एक अरसे तक के चुपके से उनका काम कराते एक दिन हज़़त उमर जब बुड़ीया के घर आई तो देखा कि घर में जाडू भी दी जा चुकी है मटकों यानि घरों में पानी भी भरा हुआ है आपको सामने मटके नजर आ रहा है ना ये देखे तो पानी भी भरा हुआ है जरूरत के हर चीज़ घर में मजूद है अब तो इन्हें बड़ी हैरत हुई कि आखिर मुझसे भी पहले आकर ये सारे कम कौन कर गया सोचने वाले बात तो थी ना पहले तो हज़ा उमर कर जाते थे आज कौन कर गया तीसरे दिन भी बुड़ीय बेचारी तो अंदी थी उसे क्या खबर के कौन आता है और सारे कम कर जाता है इसलिए हज़ा उमर ने सोचा कि मुझे चुपकर राज जानने की कोशिश करना चाहिए अगली रात को आप दरवाजे के करीब चुपकर खड़े हो गए अभी सुबा होने में काफी देर थी कि एक साहिब चुपके चुपके तश्रीफ लाए और घर के सारे कम खामोशी से करने लगे इन्होंने पहले घर की जाडू दी फिर मटकों में पानी भरा फिर हज़ा उमर अंधेरे की वज़े से उनको पहचान भी ना सके जब वो साहिब काम करके दर्वाजे के पास पहुंचे तो हज़ा उमर इन्हें देकर हैरान रह गए वो कोई और नई उस वक्त के खलीफा हज़ा अबुबकर सदीग रजी अला अनहा थे जो खलीफा वक्त होने के बावजूद भी इस बुड़ी औरत का इतना ख्यार रखते थे कि घर का हर काम अपने हाथों से कर जाते थे हज़ा उमर ने कहा अमीर अलमुमिन पहले तो ये सारे काम मैं करता था अब आप ये सब क्यों करने लगे हैं हज़ा अबुबकर सदीक रजी अला अनहा ने जवाब दिया उस वक्त मैं अमीर अलमुमिन नहीं था खलीफा बनने के बाद ये मेरी जिमेदारी है कि मैं हर फर्द का ख्यार रखूं तो स्टूडेंट्स रीडिंग करके अच्छा लगा आपको तो स्टूडेंट्स रीडिंग तो हमने डंड कर ली अब हम इसकी एक्सेसाइज को देखेंगे तो सबक नमबर हमारे पास तीन है सारे काम कोन कर जाता है तो सवाल नमबर एक है अलफाज के माईने लिखे ठीक है तो पहला वर्ड है अलफाज है हमारे पास अमीर अलमूमिन मुसल्मानों के आला हाकिम खलीफा यानि पेगंबर का नाइब मामूल यानि आदत ठीक है तो सवाल नमबर एक है हज़ा अमर फारूक बढ़िया के सारे काम क्यों कर जाते थे तो बच्चों रीडिंग किये तो आपको पता चल गया होगा के हज़ा अमर फारूक बढ़िया के सारे काम क्यों कर जाते थे तो जवाब है क्यों के वो अंधी थी और बहुत कमजोर थी ठीक है तो अब देखते हैं सवाल नमबर दो हज़ा अमर फारूक बढ़िया के कौन कौन से काम करते थे तो जवाब है हज़ा अमर उस घर में जाड़ू देते पानी बढ़ते जरूरत की चीज़े बाजार से लाकर रख देते सवाल नमबर तीन है हज़ा अमर फारूक को किस बात से हैरत थी तो जवाब है कि आखिर मुझसे पहले आकर ये सारे काम कौन कर जाता है हज़ा अमर फारू को इस बात पर हैरत थी सवाल नमबर चार है हज़ा अमर रजी अला ताला अन्हा ने काम करने वाले शख्स का राज कैसे जानना तुस्टरेंस आप सोचे जवाब क्या है जवाब है अगली रात आप दर्वाजे के करीब छुप कर खड़े हो गए इसी तरह आपने उस शख्स का राज चान लिया ठीक है सवाल नमबर पांच है हज़ा अबबकर ने बुड़िया के कामों की जिमेदारी क्यूं उठाई थी जवाब है क्यूंके वो अमीरल मौमिनी बन गए थे सवाल नमबर छे है इस वाक्या से आपको जो नतीजा हासिल किया दो जुमलों में तहरीर कीजिए तो जवाब है हमें अपने इर्द गिर्द रहने वाले बिमार और बज़ुर्गों की मदद करनी चाहिए और इनका ख्यार रखना चाहिए ठीक है स्टूरंस तो कस्टन नमबर सेवन देखते है तो कस्टन नमबर सेवन है अलफाज के जुमले बनाए मामूल मामूल के मताबिक अली ने अपना काम अली ने अपना सारा काम कर लिया ठीक है دوسرا ہے راز ہمیں دوسروں کے راز فاش نہیں کرنے چاہئے یعنی پھیلانے نہیں چاہئے خليفہ حضہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے پہلے خليفہ تھے ذمہ داری میں اپنا کام ذمہ داری سے کرتا ہوں حیرت کمپیوٹر ایک حیرت انگیز اجاد ہے تو سٹورنٹس آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجئے और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दवाना मत भूलिएगा थेंक यू सो मुझा